स्टूडेंट, स्वागत है आपका आज के इस हिंदी भाषा के विकासात्मक परिचय के टॉपिक में, जो कि बीए प्रथम सेमेस्टर के सिलेबस से संबंधित है। यह वीडियो उन छात्र एवं छात्राओं के लिए यूजफुल होगा जिन्होंने मेजर या माइनर विषय के रूप में हिंदी भाषा लिया है। तो शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। स्टूडेंट, जो आपका टॉपिक है उसमें सबसे पहले अपभ्रंश एवं पुरानी हिंदी में संबंध से संबंधित क्वेश्चंस का समावेश किया जाएगा। तो सबसे पहला जो स्क्रीन पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर एक है, अपभ्रंश का शाब्दिक अर्थ होता है। तो स्टूडेंट, जो अपभ्रंश का शाब्दिक अर्थ होता है वह होता है बिगड़ा हुआ, अर्थात टेढ़ा मेढ़ा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो घ हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, काव्य में प्रयुक्त भाषा को क्या कहा जाता है? तो जो काव्य में प्रयुक्त भाषा होती है वह टेढ़ी मेढ़ी होती है। तो इसके लिए खास शब्द सही हो जाएगा, अपभ्रंश कहा जाता है। तीन नंबर क्वेश्चन है, अपभ्रंश भाषा का काल क्या है? तो अपभ्रंश का जो काल है वो 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी तक का मध्य का माना गया है। ग इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार, हिंदी का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है या हिंदी की उत्पत्ति किस भाषा से मानी जाती? तो यह राइट हो जाएगा शौरसेनी अपभ्रंश से। इसका जो राइट आंसर होगा वो गा हो जाएगा, शौरसेनी अपभ्रंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से कौन सी तीसरी प्राकृत भाषा नहीं है? तो जो तीसरी प्राकृत भाषा नहीं है वह अपभ्रंश नहीं है। इसका घ सही हो जाएगा। बाकी ये संस्कृत, प्राकृत और पाली ये तीनों ही प्राकृत भाषाएं हैं अपभ्रंश को छोड़कर। सिक्स है, किसी कवि ने, किस कवि ने अपभ्रंश को ही पुरानी हिंदी स्वीकार किया है? ये स्टार लगा लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। किस कवि ने अपभ्रंश को पुरानी हिंदी स्वीकार किया? तो इसमें जो नाम आ जाएगा रामचंद्र शुक्ल का, इन्होंने अपभ्रंश को पुरानी हिंदी नाम दिया था या स्वीकार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, शौरसेन की अपभ्रंश से किस बोली का विकास हुआ है? तो शौरसेनी अपभ्रंश से जो विकास हुआ है वह ब्रज भाषा का हुआ है। और आपको बता दें अर्धमागधी अपभ्रंश का विकास अवधी का हुआ है। यहाँ शौरसेनी अपभ्रंश पूछा है तो ब्रज भाषा का विकास हुआ है। अगर पूछता है कि अर्ध मागधी अपभ्रंश से किस भाषा का विकास हुआ तो वह अवधी भाषा हो जाता है, घा सही हो जाता है। यहाँ पर खा आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, अपभ्रंश का प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो स्टार लगा दीजिए, ये तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। हिंदी भाषा अगर आप पढ़ रहे हैं और ये नहीं जानते हैं तो बहुत ही गलत बात है। ये स्टार लगा लीजिए, कल के लिए इम्पोर्टेंट है ये। इसका राइट आंसर जो हो जाएगा भाई खा होगा। स्वयंभू को अपभ्रंश का प्रथम कवि माना जाता है या पहला कवि स्वयंभू को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, मध्यकालीन आर्य भाषाओं के विकास क्रम में आदिकाल यानी 500 ईस्वी से पूर्व एक ईस्वी की भाषा को क्या कहा गया? तो इसे कहा गया अपभ्रंश। नौ का घा राइट, सॉरी सॉरी ये पाली, इसको पाली कहा गया। ठीक है, 500 ईस्वी से पूर्व एक ईस्वी तक की भाषाओं को पाली कहा गया। टेन, हिंदी से ठीक पहले की भाषा क्या थी? तो हिंदी से ठीक पहले की भाषा जो थी वो अपभ्रंश थी या बिगड़ी हुई भाषा थी। इलेवन, मागधी अपभ्रंश के अंतर्गत कौन सी भाषा आती है? तो मागधी के अंतर्गत बिहारी, असमी और बंगला ये तीनों भाषाएं आती हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाई घा हो जाएगा इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, फारसी में सिंधु को क्या कहते हैं? तो फारसी में सिंधु को हिंद कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ख, हिंद कहा जाता है। या हिंदी किस भाषा से अवतरित है? तो फारसी शब्द से। ठीक है, तो ये देख लीजिएगा, इधर उधर करके क्वेश्चन पूछ सकता है। थर्टीन देखेंगे, पूर्वी हिंदी का संबंध किस अपभ्रंश से माना जाता है? तो जो पूर्वी हिंदी का संबंध था अभी पीछे बच्चा बता चुका हूँ कि अर्धमागधी अपभ्रंश से माना जाता है। तो तेरह का का राइट आंसर हो जाएगा। और जो शौरसेनी अपभ्रंश थी इसका अवधी भाषा का माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट चौदह, अपभ्रंश के किस रूप में अवधी का उद्भव हुआ है? देखो क्वेश्चन आ गया है, तो ये है अर्धमागधी से। चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा भाई खा हो जाएगा, अर्धमागधी से। हिंदी शब्द किस भाषा का है? इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिए, कल हो सकता है आ जाए, और यह भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा चौदह नंबर क्वेश्चन भी। तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा भाई फारसी। हिंदी शब्द जो है वो फारसी भाषा का है, का इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अतिरिक्त नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग बढ़ेंगे। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में कौन से रचना अपभ्रंश में रचित है? तो जो अपभ्रंश की रचना है भाई कीर्ति लता है, कीर्ति लता इसकी रचना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से स्वयंभू ने कौन सी रचना लिखी है? तो स्वयंभू की जो रचना है वह ये परमचरिउ, रठेणी चरऊ और स्वयंभू चंद, ये सभी जो हैं स्वयंभू की रचनाएं हैं। और इनमें जो सबसे इम्पोर्टेंट रचना है ये जो है का वाली इम्पोर्टेंट इनकी रचना है। बाकी तो ये सभी रचनाएं इन्हीं की हैं स्वयंभू द्वारा लिखी हुई। और हिंदी के ये प्रथम कवि थे, ये आप याद में रखिएगा। नेक्स्ट एटीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन से भाषा का लक्षण नहीं है? तो भाषा का लक्षण जो नहीं है वो उपयुक्त सभी, सॉरी भाषा का लक्षण है, नहीं नहीं है, भाषा का लक्षण है। तो भाषा का उच्चारण अवयवों से उच्चरित होती है, भाषा समाज में विचार विनिमय का साधन है, भाषा ध्वनि संकेतों को पारंपरिक एवं रूढ़ प्रयोग है। तो इसका घ राइट आंसर हो जाएगा चौथा। नाइनटीन में देखेंगे हिंदी के विकास के किस काल में अपभ्रंश और हिंदी साथ साथ चल रही थी? तो नाइनटीन का जो राइट आंसर हो जाएगा वह आदिकाल। आदिकाल में अपभ्रंश और हिंदी बिल्कुल साथ साथ चली थी और आदिकाल को वीरगाथा काल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मागध अपभ्रंश से विकसित हुई है। तो जो मागध अपभ्रंश से विकसित हुई है वह है उड़िया। उड़िया लैंग्वेज जो है वो मागध अपभ्रंश से विकसित हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर स्टार लगाइए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भाषा के लिए हिंदी शब्द का प्रयोग कब हुआ? तो ये ट्वेंटी वन का जो राइट आंसर हो जाएगा तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में भाषा के लिए हिंदी शब्द का प्रयोग किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्म ध्वनि है? तो ऊष्म ध्वनि स स सा, ये तीनों सा यानी तालव्य सा, मूर्धन्य सा और दंती सा जो है ये बोले जाते हैं ऊष्म ध्वनि। यहाँ कुछ वन लाइनर क्वेश्चन दिए हैं। किस भाषा का पुरानी हिंदी, किस भाषा को पुरानी हिंदी माना जाता है? तो अपभ्रंश को पुरानी हिंदी माना जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, कल के लिए ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर, अपभ्रंश महाकाव्य की रचना किस लेखक ने की है? तो अपभ्रंश महाकाव्य की रचना पुष्पदंत लेखक द्वारा की गई। अपभ्रंश महाकाव्य की रचना पुष्पदंत के द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बांचड़ अपभ्रंश से विकसित होने वाली आर्य भाषा कौन सी थी? तो बांचड़ अपभ्रंश से विकसित होने वाली जो भाषा थी वो आर्य भाषा सिंधी थी। इसके बाद पैसाची अपभ्रंश से कौन सी आर्य भाषा विकसित हुई है? तो इससे पंजाबी और लहदा, ये पैचासी अपभ्रंश से विकसित मानी जाती हैं। नेक्स्ट है सत्ताईस, मागधी अपभ्रंश से विकसित होने वाली आर्य भाषाएं कौन कौन सी हैं?
तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में है, मागधी अपभ्रंश से विकसित होने वाली आर्य भाषाएँ कौन कौन सी हैं? तो ये होती हैं बिहारी बिहारी, उड़िया, बांग्ला और असमिया। ये चार भाषाएँ जो हैं मागधी अपभ्रंश से विकसित होने वाली भाषाएँ हैं। इसके अतिरिक्त यूनिट टू चलेगा हिंदी की उपभाषाओं का सामान्य परिचय एवं काव्य भाषा के रूप में हिंदी का विकास। तो सबसे पहले जो क्वेश्चंस है वो है हिंदी भाषा की कितनी बोलियाँ हैं? तो बोलियों की संख्या जो है वो अठारह है, एक का खास सही हो जाएगा, अठारह बोलियाँ हैं। और इसके बाद अगर क्वेश्चन है भारत में कितने प्रांतों की भाषा हिंदी है, तो ये दस प्रांतों की भाषा जो है वो हिंदी है। नेक्स्ट थ्री, पश्चिमी हिंदी में कितनी बोलियाँ हैं? तो पश्चिमी हिंदी में जो बोलियाँ हैं वो छः हैं, सॉरी पाँच हैं, इसका खा राइट आंसर है पाँच होती हैं। और इसमें जो बोलियाँ हैं पश्चिमी हिंदी में वो खड़ी बोली, दूसरी ब्रज भाषा, हरियाणवी, कन्नौजी और बुंदेली हो जाएंगी। नेक्स्ट, पांचवी हिंदी में, पश्चिमी हिंदी में कौन सी बोली आती है? तो ये पश्चिमी हिंदी में अभी आपको बता चुके पांच बोलियां आती हैं, खड़ी बोली, ब्रजभाषा, हरियाणवी, ये सभी बोली जो हैं पश्चिमी हिंदी के। इसके अतिरिक्त जो है कन्नौजी और बुंदेली, ये दो और जो हैं पश्चिमी हिंदी की भाषाएं बोलियां हैं। ब्रज भाषा की उत्पत्ति हुई है, तो ब्रज भाषा की जो उत्पत्ति हुई है वह सौरसेनी अपभ्रंश से हुई है। इसका गा राइट आंसर हो जाएगा सौरसेनी अपभ्रंश से। और अवधी भाषा की अर्धमागधी अपभ्रंश से। बार बार बता रहे हैं आपको, ये क्वेश्चन जो है स्टार लगा लीजिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सी बोली का है सर्वनाम का है सर्वनाम मय हो जाता है? तो सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा ब्रजभाषा का है सर्वनाम मय हो जाता है, खा इसका राइट आंसर होगा। सेवन, हिंदी का पहला समाचार पत्र अखबार कौन सा है? स्टार लगा लीजिए, कल के लिए इम्पोर्टेंट होगा ये भी। उदंड मार्तंड, ये हिंदी का पहला अखबार है। इसके अतिरिक्त जो अगला क्वेश्चन है वह है हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है चौदह सितंबर को, क्योंकि इसी के दिन हमारी राष्ट्र की राज्य भाषा के रूप में हिंदी को स्वीकार किया गया था चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो ग इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अतिरिक्त नाइन है सूरसागर किस भाषा में लिखी गई है? तो सूरसागर सूरदास की रचना है और सूरदास ही केवल ब्रजभाषा में रचनाएं लिखते थे, तो ये ब्रज भाषा में लिखी गई है। नेक्स्ट टेन है इनमें से पश्चिमी हिंदी बोली कौन सी है? तो ब्रजभाषा ये पश्चिमी हिंदी है।
ब्रज भाषा जो है ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। टेन का खा हो जाएगा। इलेवन है, श्री राजगोपालाचारी जी ने मद्रास चेन्नई के मुख्यमंत्री बनने पर सभी शिक्षण संस्थाओं में किस भाषा का शिक्षण अनिवार्य कर दिया? तो ये था हिंदी भाषा इन्होंने अनिवार्य कर दी थी चेन्नई का मुख्यमंत्री बनने के बाद। ट्वेल्व में निम्नांकित में कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? तो मेवाती, मेवाती इसकी जो है पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। तो बारह का का राइट आंसर हो जाएगा। इसके अतिरिक्त स्टार लगाइए, इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो विनय पत्रिका किस भाषा में लिखी गई? सबसे पहले तो विनय पत्रिका तुलसीदास जी की रचना है, तुलसीदास जी की ये इंपॉर्टेंट रचना है तुलसीदास, जिसको लिखा गया था ब्रज भाषा में, जिसको लिखा गया था ब्रज भाषा में। स्टूडेंट आपको बता दें, वैसे तो तुलसीदास अवधी भाषा के कवि थे, लेकिन ये जो रचना है इनकी वो ब्रज भाषा में लिखी गई, इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाती है। इसके अतिरिक्त चौदह क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन है, ब्रजभाषा की निम्न उपबोलियां या स्थानीय रूप किसमें है? तो ब्रजभाषा की ये सभी बोलियां हैं। भरतपुरी ब्रज के बिल्कुल पास में है, धौलपुरी और गंवारी। तो चौदह का घा राइट आंसर हो जाएगा। ये सभी जो है ब्रजभाषा की उपबोलियां ही हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी जी ने निमाड़ी बोली को किस वर्ग में रखा गया है? तो इन्होंने पश्चिमी हिंदी को निमाड़ी बोली के अंतर्गत रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ग। इसके अतिरिक्त सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, कन्नौजी को पांचाली नाम किसने दिया था? तो कन्नौजी को पांचाली नाम पंडित किशोरी दास वाजपेयी जी ने दिया था। इसके अतिरिक्त क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति हुई है। तो पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति जो हुई है वह शौरसेनी अपभ्रंश से हुई है। स्टार लगाइए इस पर भी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शौरसेनी अपभ्रंश से। इसके अतिरिक्त क्वेश्चन नंबर अठारह है, पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक महत्वपूर्ण बोली कौन सी है? तो यह ब्रजभाषा है, अठारह का, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसका खा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भाषा विज्ञान के कितने अंग होते हैं? यह भी इंपॉर्टेंट है। तो भाषा विज्ञान के चार अंग होते हैं, इसका राइट आंसर खा हो जाएगा। ट्वेंटी, अनूप शर्मा किस बोली के कवि हैं? तो बीस का राइट आंसर हो जाएगा खड़ी बोली। इक्कीस में बैसवाड़ी किस बोली की उपबोली है? तो बैसवाड़ी अवधी भाषा की उपबोली है।
ट्वेंटी टू, भक्तिकालीन ब्रजभाषा का निम्न में कौन सा कवि है? तो भक्तिकालीन सूरदास भी थे, कृष्णदास भी थे और गोविंद स्वामी भी थे। ये सभी अष्ट कवियों में विद्यमान हैं, अष्टछाप कवियों में विद्यमान है। तो 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी हो जाएगा। अष्टछाप कवि I don't know आप जानते हैं कि नहीं जानते हैं, ये सभी कवि जो है अष्टछाप कवियों में आते हैं, जिसमें 23 तुलसीदास जी ने गीतावली, कवितावली, विनय पत्रिका किस भाषा में लिखी? तो जहाँ विनय पत्रिका आ जाता है वहाँ पर ये 23 का राइट आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा में लिखी। इसके अतिरिक्त 24 खड़ी बोली शब्द में खड़ी का क्या अर्थ होता है? तो खड़ी का होता है अर्थ शुद्ध, बिल्कुल शुद्ध। ये इस तरह से खड़ी का मतलब होता है शुद्ध। 25 केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष हैं। तो केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, हिंदी की पाँच प्रमुख बोलियाँ। स्टूडेंट यह फुल मॉडल का निचोड़ है जो कि कल की परीक्षा और भविष्य में आने वाली जितने भी हिंदी भाषा का विकासात्मक परिचय संबंधित परीक्षाएँ होंगी वो उसमें ये लाभदायक होगा। अभी आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक अवश्य कर दें। तो 26 में देखेंगे हिंदी की पाँच प्रमुख बोलियाँ। तो ये जो पाँच बोली हैं, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी, पूर्वी हिंदी और बिहारी, ये खा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पाँच प्रमुख बोलियाँ हैं। नेक्स्ट 27, कौरवी बोली को खड़ी बोली नाम से अभिहित किया गया। तो ये किया गया था 1801 में कौरवी को खड़ी बोली के नाम से कहा गया। नेक्स्ट 28, निम्न में से खड़ी बोली का क्षेत्र कौन सा है? तो जितने भी पश्चिमी क्षेत्र आते हैं वे सभी खड़ी बोली के अंतर्गत आते हैं। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, मेरठ, बिजनौर, रामपुर। नेक्स्ट तुलसीदास कृत विनय पत्रिका, ये हमने बताया नहीं, स्टार लगा लीजिए, इंपॉर्टेंट है, कल हंड्रेड परसेंट आना है। तो ये किस भाषा में लिखी? तो ब्रज भाषा में लिखी गई। तो जो विनय पत्रिका थी वह ब्रज भाषा में लिखी हुई रचना है। इसके अतिरिक्त थर्टी देखेंगे, वह कौन सी बोली है जो मध्यकाल में साहित्य की सबसे समृद्धशाली भाषा थी? तो थर्टी का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ब्रज भाषा थी। यह मध्यकालीन की सबसे प्रतिभाशाली समृद्ध भाषा थी। इसके अतिरिक्त केशवदास की रामचंद्रिका, सबसे पहले तो देखिए रामचंद्रिका रचना जो है वो केशवदास की, इसके बाद रसिक प्रिया, कवि प्रिया, ये सब किसकी भाषा थी, के, किसकी रचनाएं थी? केशवदास की। एक बार फिर से साफ करके देख लेते हैं। केशवदास की रचना है रामचंद्रिका, रसिक प्रिया और कवि प्रिया। ये किस भाषा में लिखी गई? तो जो केशवदास जी थे ये ब्रज भाषाओं में लिखा करते थे। थर्टी वन का एक का राइट आंसर हो गया। थर्टी टू देखेंगे, आधुनिक काल में ब्रज भाषा का कौन सशक्त कवि था? तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र, जगन्नाथ रत्नाकर और सत्यनारायण कविरत्न, ये सभी आधुनिक काल में ब्रजभाषा के सशक्त कवि थे। इसके अतिरिक्त थर्टी थ्री देखेंगे, पूर्वकालिक क्रियाएं आके, खाके, ताके किस बोली की भाषा है? तो ये सभी खड़ी बोली की हैं। खा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौंतीस, कामायनी की रचना खड़ी बोली में किसने की? तो कामायनी जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है। इसका राइट आंसर थर्टी फोर हो जाएगा घा। नेक्स्ट जो है थर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सी खड़ी बोली का नाटक है? तो खड़ी बोली का जो नाटक है वो महाराणा प्रताप, ध्रुव स्वामिनी, अंधेर नगरी, ये सभी जो है खड़ी बोली के नाटक है। अंधेर नगरी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का है और ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद जी का है। थर्टी सिक्स, ब्रजभाषा का प्रयोग कितने वर्षों तक साहित्य में होता रहा? तो ये होता रहा है लगभग 600 वर्षों तक होता रहा। छत्तीस का का हो जाएगा राइट। सैंतीस, निम्न कौन सी ब्रजभाषा का क्षेत्र नहीं है? तो ब्रजभाषा का क्षेत्र ये सभी हैं, आगरा, एटा, हाथरस और आगरा, सभी जो है ब्रज के क्षेत्र के हैं। जायसी की भाषा थी, तो जायसी ठेठ अवधी भाषा के कवि थे, ए का हो जाएगा। उनतालीस, निम्नलिखित में से बुंदेली कौन से क्षेत्र की भाषा नहीं है? तो ये अलीगढ़, अलीगढ़ की बुंदेली नहीं है, इसकी खड़ी बोली है अलीगढ़ की। तो चालीस, कन्नौजी का कौन सा क्षेत्र है? तो कन्नौजी का क्षेत्र चालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ये इटावा, फर्रुखाबाद, शाहजहाँपुर सभी हैं, डी इसका राइट आंसर होगा। इकतालीस, निम्नांकित में कौन सा कवि प्रगतिवादी नहीं है? तो प्रगतिवादी कवि जो है इसमें श्रीधर पाठक जी नहीं है, बाकी ये नागार्जुन, त्रिलोचन, केदारनाथ सभी प्रगतिवादी कवि हैं। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? फिर दोबारा नहीं, तीसरी बार क्वेश्चन आ गया, इंपॉर्टेंट है, स्टार लगाइए। फोर्टी टू शौरसेनी अपभ्रंश से हुई है। हिंदी, उर्दू और हिंदुस्तानी का मूल आधार कौन सी बोली है? तो इसका जो मूल आधार है वह खड़ी बोली है, गा इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूरदास किस बोली के कवि थे? स्पेशली केवल केवल कृष्ण जी का गुणगान किया करते थे तो ब्रज के होंगे, तो चवालीस का गा हो जाएगा। पैंतालीस, किस बोली में उत्तम पुरुष एक वचन के लिए हौं का प्रयोग होता है? स्टूडेंट जब आप पढ़ेंगे इसको और इन बोलियों की व्याकरणिक विशेषताएं पढ़ेंगे तो आपको ये सारे कुछ पढ़ने को मिल जाएंगे। उत्तम पुरुष एक वचन में हौं का प्रयोग होता है, तो 45 का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ब्रज भाषा हो जाएगा। मानुष हों तो वहीं रसखान बसों ब्रज गांव की गुण मजारन।
हम्म छियालीस, अकारांत प्रवृत्ति किस बोली की प्रमुख विशेषता है? तो यह भी छियालीस का हो जाएगा अवधी, भोजपुरी, ब्रजभाषा, खड़ी बोली। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह ब्रजभाषा की है, राइट आंसर होगा गा। बुंदेली बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है? बुंदेली झांसी के आसपास के सभी जिलों में बुंदेली ही बोली जाती है, तो ये सभी हो जाएंगे, घा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में से कौन हिंदी का व्याकरण, व्याकरण नहीं है? तो हिंदी का व्याकरण नहीं है, ये राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर नागेंद्र, ये एक साहित्यकार हैं। बाकी कामता प्रसाद गुरु, भोलानाथ तिवारी, किशोरी दास वाजपेयी, ये सभी व्याकरण हैं। व्याकरण बता दें, व्याकरण को जानने वाले को हम लोग व्याकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनचास, सूफी कवियों ने अपनी कृतियां प्रायः किस भाषा में लिखी? तो जो सूफी कवि थे उन्होंने अपनी ब्रजभाषा में कृतियां सभी लिखी। सूफी कवियों ने अपनी कृतियों में प्रायः किस शैली का प्रयोग किया? तो जो सूफी कवि थे वो मनसबी शैली, मसनबी शैली का प्रयोग किया करते थे। इक्यावन, बघेली बोली का केंद्र कौन सा है? तो बघेली का रीवा, रीवा ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, ये बघेली बोली का केंद्र है। सूफी कवियों ने प्रायः किस भाषा में रचनाएं लिखी हैं? दोबारा क्वेश्चन आ गया क्या, तो ये फिर से आ गया अवधी में। तिरपन, विद्यापति किस बोली के कवि थे? इंपॉर्टेंट है, स्टार लगाइए। तो मैथिली थे, विद्यापति जो थे ये मैथिली बोली के थे, गा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौवन, निम्नलिखित में से अवधी का क्षेत्र है। तो जो अवधी का क्षेत्र था इलाहाबाद, गोंडा, बहराइच, ये सभी होगा। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा घ। इसके अतिरिक्त पूर्वी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? स्टार लगाइए पहले तो ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। तो 50 का हो जाएगा अर्धमागधी अपभ्रंश से, अगर पश्चिमी पूछता है तो शौरसेनी अपभ्रंश से, इसका गा राइट आंसर होगा। छप्पन, अवधी भाषा का प्रमुख कवि कौन है? तो अवधी भाषा के जो कवि हैं ये सभी हैं लालदास, अग्रदास, तुलसीदास, ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सत्तावन, निम्न में कौन सा अवधी भाषा का प्रेमाख्यान कवि नहीं है? तो ये कासिम शाह, कासिम शाह जो है इसके सॉरी, अवधी भाषा के जायसी, हंस, हजवाई ये सभी हैं, इसका घा राइट आंसर हो जाएगा, ये नहीं होगा। ये सभी कवि जो हैं इसके प्रेमाख्यान कवि हैं। और जायसी का तो पूरा पद्मावत अखरावट पूरा प्रेम के ही ऊपर लिखा हुआ है, पढ़ना चाहिए आप लोगों को। रामचरितमानस नामक महाकाव्य की रचना अवधी भाषा में किस ईस्वी में हुई थी? तो ये जो था इसका काल था लगभग पंद्रह से चौहत्तर। गा इसका राइट आंसर हो जाएगा। जायसी ने पद्मावत की रचना किस में लिखी है या किस भाषा में की है? तो उनसठ का जो राइट आंसर है अवधी भाषा के कवि थे ये। साठ निम्नलिखित में से परिनिष्ठित हिंदी में किस साहित्यकार का योगदान है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का परिनिष्ठित हिंदी में योगदान है। गढ़वाली बोली के अंतर्गत कौन सा क्षेत्र आता है? तो गढ़वाली बोली के अंतर्गत बद्रीनाथ, उत्तरकाशी, पौड़ी गढ़वाल ये सभी आते हैं क्योंकि ये उत्तराखंड की बोली है। बासठ कौन सा कवि छायावादी नहीं है? तो इसमें नागार्जुन ये प्रगतिवादी कवि हैं। इसके अतिरिक्त पंत प्रसाद और महादेवी वर्मा ये तीनों जो हैं छायावाद के कवि हैं। नागार्जुन ये प्रगतिवादी कवि हैं, इनका संबंध छायावादी से नहीं है। आलाखंड के रचयिता का नाम क्या है? तो आलाखंड के प्रमुख रचयिता जो हैं ये जगनिक माने जाते हैं। तिरसठ का जो राइट आंसर हो जाएगा भाई खा हो जाएगा जगनिक। चौंसठ कौन सी बोली पहाड़ी हिंदी की बोली नहीं है? तो ये मेवाती जो है ये ये नहीं है, बाकी नेपाली, गढ़वाली और कुमायूं ये तीनों जो हैं बोली पहाड़ी हिंदी बोली के अंतर्गत आती हैं। पैंसठ बीसल देव रासो के रचयिता का नाम क्या था? तो बीसल देव रासो के रचयिता का नाम नरपति नाल था। गा इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्पीड से चलेंगे क्वेश्चन हम लोग, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हमको सॉल्व करने हैं अभी। छियासठ निम्न में छत्तीसगढ़ी का क्षेत्र कौन सा है? तो छत्तीसगढ़ी का जो क्षेत्र है वह बिलासपुर, दुर्गपुर, रायपुर सभी है। घा इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्तर परमार रासो उत्तर प्रदेश में किस रूप से प्रसिद्ध है? तो परमार रासो उत्तर प्रदेश में आलाखंड के रूप में प्रसिद्ध है। गा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अड़सठ है भोजपुरी बोली की उत्पत्ति हुई है। तो भोजपुरी की जो मानी जाती है वो मागधी अपभ्रंश से मानी जाती है। गा इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अतिरिक्त उनहत्तर नंबर क्वेश्चन जो है फेड़, भारत, भगत, भतिंगा शब्द की बोली के अंतर्गत आते हैं। तो ये किस बोली के अंतर्गत आते हैं? इसका राइट आंसर जो हो जाएगा भोजपुरी के अंतर्गत आते हैं। सत्तर पहाड़ी बोली के अंतर्गत कितनी बोलियां आती हैं? तो पहाड़ी बोली के अंतर्गत तीन बोलियां आती हैं, कुमाऊं, गढ़वाली और नेपाली।
इकहत्तर, नेपाली गढ़वाली कुमायूनी किस बोली के अंतर्गत आती हैं? फिर से आ गया, ये पहाड़ी बोली के अंतर्गत आती हैं। इसका खा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, नेपाली बोली का कौन सा क्षेत्र है? तो नेपाली बोली का जो क्षेत्र है ये चंबा, जौनसार, सिरमौर, ये सभी होगा इसका। तिहत्तर, कौन सी बोली में द्वित्व उच्चारण अधिक किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है खड़ी बोली में द्वित्व उच्चारण सर्वाधिक किया जाता है। अब आइए स्टार लगाइए इसको। खड़ी बोली की व्याकरणिक अशुद्धियाँ किस साहित्यकार ने दूर की? तो सेवेंटी फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा वह होगा <clears throat> Mahavir Prasad Dwivedi ji ने। पूर्वी हिंदी की बोलियों की संख्या कितनी है? तो पूर्वी हिंदी की बोलियों की संख्या तीन है। छिहत्तर, पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी है? तो पूर्वी हिंदी की बोली जो है वो अवधी। यहाँ ये क्वेश्चन हमें गलत लग रहा है। पूर्वी हिंदी की मेवाती और भोजपुरी भी होती है, ये मारवाड़ी नहीं होती है। तो ये पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी नहीं होनी चाहिए, तो मारवाड़ी नहीं होगी इसमें। बाकी अवधी, भोजपुरी और मेवाती ये तीनों जो है पूर्वी हिंदी की बोली है। इसके अतिरिक्त स्टार लगाइए इसको पहले, तो ये इंपॉर्टेंट है। रामचरितमानस की भाषा भाषा अवधी है, ये अवधी नहीं है, ब्रजभाषा है। नेक्स्ट, अवधी भाषा का प्रथम महाकाव्य कौन है? पद्मावत है। तो इसका जो राइट आंसर पद्मावत हो जाएगा। पद्मावत की रचना 1540 में हुई थी। तुलसीदास कृत रामचरितमानस की भाषा कौन सी है? ये बार बार ब्रजभाषा है इसकी। कौन सी बोली दूसरी कौशली है? तो अवधी बोली दूसरी कौशली है, ये देख लीजिएगा। आगे मध्यकाल में प्रेमाख्यान के लिए भाषा और शैली रूढ़ हो गई थी, तो ये हो गई थी कौशली भाषा और दोहा चौपाई शैली रूढ़ हो गई थी। अवधी बोलने की संख्या लगभग कितनी है? तो ये ढाई करोड़ है, लगभग ढाई करोड़ लोग जो हैं अवधी बोलते हैं। बैसवाड़ी नाम किसका है? तो बैसवाड़ी जो है अवधी बोली को अभिहित किया गया था। मैथिल कोकिल को किस कवि का जाना जाता है? तो विद्यापति को मैथिल कोकिल भी कहा जाता है। आई और उई ऊ का उच्चारण किस बोली में किया जाता है? तो ये अवधी भाषा की बोलियां हैं। इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। किस बोली में उत्तम पुरुष एक वचन के लिए हाँ का प्रयोग होता है? दोबारा क्वेश्चन आ गया, ब्रजभाषा में किया जाता है। हिंदी प्रथम महाकाव्य कौन सा है? पृथ्वीराज। हिंदी का प्रथम महाकाव्य, ये स्टार लगाइए, इंपॉर्टेंट है। हिंदी प्रथम महाकाव्य जो है वो पृथ्वीराज रासो है। बोली का समानार्थी शब्द क्या है? बोली का समानार्थी शब्द जो है विभाषा या उपभाषा।
ये विभाषा या उपभाषा दोनों बोली के समानार्थी हैं। खड़ी बोली के लिए तीन क्षेत्र हैं, तो खड़ी बोली पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बोली जाती है, पुष तो इसके लिए मुजफ्फरनगर, देहरादून, मुरादाबाद ये सभी हो जाएंगे। छायावादोत्तर युग के कोई चार कवि, तो ये अज्ञेय, धर्मवीर भारती, त्रिलोचन और नागार्जुन ये छायावादोत्तर युग के कवि हैं। जायसी किस भाषा के कवि थे? अवधी भाषा के। आल्हाखंड किस बोली की रचना है? तो आल्हाखंड बुंदेली बोली की रचना है। मानक हिंदी का मूल आधार क्या था? मानक मूल हिंदी का आधार खड़ी बोली था। इसका जो राइट आंसर खड़ी बोली हो जाएगा। प्रिय प्रवास हिंदी का पहला महाकाव्य है, इसके लेखक कौन है? स्टार लगाइए, ये पचानवे का इंपॉर्टेंट है। प्रिय प्रवास हिंदी का पहला महाकाव्य, इसके लेखक अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं। राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी का विकास, ये चैप्टर जो है इम्पोर्टेंट रहेगा बहुत ही ज़्यादा आपके लिए। तो यहाँ से शुरू करते हैं। हिंदी संघ की राज्य बनी, तो हिंदी संघ की राज्यभाषा या हिंदी को राज्यभाषा के रूप में कब मान्यता प्राप्त हुई? तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसी दिन को हम हिंदी भाषा दिवस के रूप में मनाते हैं। अगर कहीं पूछा जाए कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाते हैं तो 10 जनवरी को मनाते हैं। फिलहाल जो राज्य का हिंदी दिवस मनाते हैं हम 14 सितंबर को मनाते हैं। इसके अंदर बाल गंगाधर तिलक ने देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी को देश की राष्ट्रभाषा स्वीकार करने का अनुरोध किया, तो ये किया था 1905 में। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाई 1905 हो जाएगा। इसके अतिरिक्त नेक्स्ट क्वेश्चन ये छोड़ दीजिए। राज्य भाषा से तात्पर्य, स्टार लगाइए, इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रभाषा का तात्पर्य है, तो राष्ट्रभाषा का जो तात्पर्य है वह है बहुसंख्यक लोगों की भाषा। गा इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिंदुस्तानी शब्द का प्रयोग किस भाषा के लिए किया जाता है, ये भी स्टार लगाइए, इंपॉर्टेंट है। पांचवें का जो राइट आंसर हो जाएगा हिंदी के लिए, खड़ी बोली के लिए, हिंदू उर्दू मिश्रित भाषा के लिए, तो इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद महाराष्ट्र राष्ट्रभाषा सभा पुणे की स्थापना कब की गई, तो ये 1945 हो जाएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, इसको छोड़िए। इसके बाद राष्ट्र प्रचार राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा की स्थापना कब की गई है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1936 में की गई, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। भारत के कितने प्रांतों की भाषा हिंदी है, तो ये 10 प्रांतों की भाषा जो है हिंदी है, आठ का, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, हिंदी है। नौ, भारत के किस राज्य की राज्य भाषा हिंदी है, तो और फिर सभी राज्यों की जो भाषा है वो हिंदी है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी को राष्ट्र भाषा पद पर प्रतिष्ठित करने का प्रयास करते हुए उर्दू का विरोध किया था, तो 10 का जो राइट आंसर है बाबूराम सक्सेना जी ने किया था ये।
इसके अतिरिक्त स्वाधीनता संग्राम में हिंदू हिंदू हिंदुस्तानी का नारा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे लगाइए आप। तो इलेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा बस प्रताप नारायण मिश्र जी ने किया था। इसमें तो ऑप्शन लगे हुए ऑलरेडी हैं, तो देख लीजिए आप, देखते चले जाइए। संविधान भाषा का अध्यक्ष कौन था? तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये स्थायी थे। और अस्थायी अगर पूछता है तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, या प्रथम पूछता है तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, और स्थायी अगर पूछता है प्रथम तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में मान्यता प्रदान की गई तो ये चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को की गई। नेक्स्ट, हिंदी को राष्ट्रभाषा के पद पर आसीन करने की पद धरता किस प्रांत से है? तो ये बंगाल से है। बंगाल में इसको जो है जोर शोर किया गया। राष्ट्रभाषा हिंदी का मूल आधार कौन सी भाषा है? तो अपभ्रंश है। राष्ट्रभाषा हिंदी का किस राज्य में प्रचंड विरोध किया गया? तो तमिलनाडु में किया गया, क्योंकि यहाँ की भाषा जो है तमिल है। राजभाषा आयोग के कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? बीस मनोनीत किए जाते हैं। राजभाषा आयोग ने अपनी कितनी संस्तुतियाँ दी? तो उन्नीस संस्तुतियाँ दी थी। इसके अतिरिक्त निम्न कौन में से राष्ट्रभाषा की कौन सी विशेषता नहीं है? बहुसंख्यक लोगों द्वारा विस्तृत भंडार, ये सभी डी इसका राइट आंसर होगा। मुस्लिम शासनकाल में राजभाषा क्या थी जबकि राष्ट्रभाषा हिंदी थी? तो जो राजभाषा थी वह क्या थी? ट्वेंटी का राइट आंसर जो हो जाएगा भाई फारसी हो जाएगा। ट्वेंटी वन, अंग्रेजी शासनकाल में कौन सी राजभाषा थी? तो अंग्रेजी शासनकाल में तो राजभाषा अंग्रेजी ही थी। नागरी वर्णमाला में यथासंभव संक्षिप्त करने की बात किसने की थी? तो गोविंद महादेव राणे ने की थी। इसके अतिरिक्त पश्चिमांचल यहाँ और वहाँ को हटाकर इनकी जगह अनुस्वार का प्रयोग किसने किया था? तो ये श्याम सुंदर दास जी थे, इन्होंने किया था। भारतीय संविधान के सत्रहवें भाग के अध्याय एक में कौन सी धाराएँ राजभाषा संबंधित प्रावधान करती हैं? तो दो सौ तैंतालीस से दो सौ इक्यावन तक, नहीं ये तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक होगा। हमें लग रहा है क्वेश्चन जो है गलत प्रिंट हो गया है, तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक होना चाहिए। चलो आगे देखते हैं, अभी इसे छोड़ दीजिए, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। आगे क्वेश्चन है, हिंदी को राजभाषा के रूप में ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास, सॉरी पचास, सरकारी रा, राम कामकाज की भाषा क्या है? तो राजभाषा है, हिंदी है। इसके अतिरिक्त सरल और वैज्ञानिक लिपि किस भाषा की विशेषता है? तो राष्ट्रभाषा की विशेषता है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय एकता में सहायक कौन सी भाषा कहलाएगी? तो ये खा हो जाएगा, हिंदी कहलाएगी।
हिंदी राष्ट्रीय एकता में सहायक है। देश की एकता के लिए हिंदी अनिवार्य है, किसने कहा था? तो यह राजा राम मोहन राय ने कहा था। मेरे लिए हिंदी का स्वराज्य का प्रश्न है, मेरे लिए हिंदी का स्वराज्य का प्रश्न है, ये कथन है गांधी जी का था। हिंदी भारत की राजभाषा किस वर्ष बनाई गई? तो 1950 में बनाई गई। भारतीय संविधान के अंतर्गत हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित करने वाले प्रस्ताव पेश करने वाले दक्षिण भारतीय एवं गुजराती प्रस्तावक थे, तो ये थे श्री गोपाल स्वामी अयंगर एवं कन्हैयालाल एवं कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष बी जी खेर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको देख लीजिएगा आप लोग, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा आपके लिए। बी जी खेर थे राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष। राजभाषा संबंधी संसदीय समिति के अध्यक्ष प्रथम अध्यक्ष थे, तो ये गोविंद बल्लभ पंत थे। राजभाषा के संसदीय समिति के सदस्य संख्या थी तो 30 थी, 20 लोकसभा के, 10 राज्यसभा के थे। इसके अतिरिक्त भारत संविधान के भाग 17 का शीर्षक है राजभाषा है। राजभाषा आयोग की स्थापना 7 जून 1955 में हुई थी। संविधान के अनुसार हिंदी को कौन सी भाषा का स्थान प्राप्त है? तो हिंदी को राजभाषा का स्थान प्राप्त है। संविधान के प्रारंभ में कितने वर्ष के लिए अंग्रेजी को राज्य की राजकाज के लिए 15 वर्ष के लिए नियुक्त की गई थी अंग्रेजी राजकाज की भाषा। इसके अतिरिक्त किन राज्यों को खा वर्ग अर्थात अर्ध हिंदी भाषी राज्य कहा जाता है? तो ये हो जाएंगे पंजाब, गुजरात और महाराष्ट्र। राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर कब पारित किया गया? तो 24 जून उन्नीस सौ छिहत्तर में ही पारित किया गया। राजभाषा का प्रयोग सभी शासन, राजकाज, प्रशासन सभी में होता है। डी इसका राइट आंसर होगा। लॉर्ड मैकाले ने अपनी शिक्षा नीति की घोषणा अठारह सौ चौंतीस में की थी। नेक्स्ट, मूल संविधान में प्रारंभ में आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं दर्ज थीं? तो ये चौदह थीं, वर्तमान में इनकी संख्या अठारह हो गई है। भारतीय संविधान ने नेशनल लैंग्वेज के समांतर स्टेट लैंग्वेज शब्द का प्रयोग किस भाषा सबसे पहले किसने किया था? तो ये राज श्री राजगोपालाचार्य जी ने किया था। किन राज्यों को संविधान में का वर्ग अर्थात हिंदी भाषा राज्य भाषा कहा जाता है? दोबारा आ गया क्वेश्चन, दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश को। नेक्स्ट, निम्न किसने राष्ट्रभाषा के लिए हिंदुस्तानी नाम का समर्थन किया? तो महात्मा गांधी ने कहा था। इसके अतिरिक्त संविधान में कब सरकारी, तो उन्नीस सौ पैंसठ में सरकारी राजकाज की भाषा हिंदी बनी थी। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा स्वीकार किया गया? तो तीन सौ तैंतालीस आ गया ना, ये है तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक हिंदी भाषा से संबंधित अनुच्छेद हैं। राजभाषा आयोग की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। नेक्स्ट, अब आप पढ़ते जाइए, भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी थी। राष्ट्र के अंतर्गत आने वाले केंद्र शासन में किस भाषा, तो ये संपर्क भाषा, राष्ट्रभाषा और राजभाषा के पत्र व्यवहार करते थे। संविधान में हिंदी का कौन सी भाषा दर्ज किया गया है? तो हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्ज किया गया। भविष्य में निर्माण राजभाषा भारतीय हिंदी के उद्भव और विकास का संबंध कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी का जी का है। हिंदी का पहला छाप कारखाना, छापा कारखाना कहाँ था? तो कोलकाता में बनाया था। अठारह सौ सत्तावन को हमारी भाषा हिंदी बनी थी। इसके अतिरिक्त ये सभी छोड़ दीजिए, इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद ये देख लीजिए, केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी होते हैं। देवनागरी लिपि का प्रयोग सर्वप्रथम कब हुआ? तो ये सातवीं आठवीं सदी में हुआ था। देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि में हुआ था? ब्राह्मी लिपि में। ये इंपॉर्टेंट स्टार लगाइए आप। महमूद गजनवी ने अपनी मुद्राओं, सिक्कों पर अपना नाम किस लिपि में लिखाया था? तो देवनागरी लिपि में लिखाया था। देवनागरी लिपि में कुल कितनी व्यंजन ध्वनियाँ हैं? बावन व्यंजन ध्वनियाँ हैं। इसका गा राइट आंसर हो जाएगा। पाँच, देवनागरी लिपि में कितने स्वर हैं? तो ग्यारह स्वर हैं इसमें। उन्नीस सौ सैंतालीस में देवनागरी लिपि के सुधार के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने किसकी अध्यक्षता में समिति गठन की थी? तो आचार्य नरेंद्र देव की। देवनागरी लिपि को लिपि कहा जाता है क्यों? जिस लिपि में गुण अधिक और दोष कम हो उसे ही देवनागरी लिपि कहा जाता है। तो ये इसका का राइट आंसर है। लिपि के लिपि के पांच स्तर बताए गए, वह स्तर हैं। तो वह स्तर होता है सबसे पहले चित्र, सूत्र, प्रतीक, भाव और ध्वनि। ये राइट हो जाएंगे। भारतवर्ष में प्राचीन काल में कौन सी लिपि का प्रचार हुआ है? तो प्राचीन काल में तो सभी लिपियों का प्रचार हुआ है, तो घा इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में लिपियों में से सर्वाधिक पुरानी लिपि कौन सी है? तो चित्र लिपि सबसे पुरानी है। लिपि सॉरी तिलक ने देवनागरी के कितने टाइप निर्धारित किए? तो 120 टाइप जो है वो निर्धारित किए। देवनागरी लिपि में व्यंजन ध्वनियों की कुल संख्या कितनी थी? इकतालीस। निम्नलिखित का प्रयोग किस भाषा को लिखने में किया जाता है? तो उपयुक्त सभी को लिखने में प्रयोग किया जाता है। भारत के किस पड़ोसी देश में देवनागरी लिपि का प्रयोग प्रमुखता से होता है? तो नेपाल में होता है। इसके अतिरिक्त देवनागरी लिपि का प्रयोग सर्वप्रथम गुजरात के किस राज्य ने किया? तो जयभट्ट राजा थे, उन्होंने किया था। आ को बारह खड़ी में स्वीकार करने का सुझाव किसने दिया? काका कालेलकर समिति ने। ये हिंदी का पहला अखबार उदंत मार्तंड कहाँ से प्रकाशित होता है? कलकत्ता या वर्तमान में कोलकाता से। इनमें से किस लिपि को वैज्ञानिक लिपि कहा जाता है? तो देवनागरी को कहा जाता है वैज्ञानिक लिपि। देवनागरी में कुल कितने वर्ण हैं? तो बावन वर्ण है इसमें। इसके अतिरिक्त भारतीय संविधान में देवनागरी अंकों के स्थान पर कौन से अंक स्वीकार किए गए? अंतर्राष्ट्रीय अंक स्वीकार किए गए। महमूद, ये तो सरस्वती, हाँ ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सरस्वती पत्रिका के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी जी थे। नागरी लिपि में बिंदु या नुक्ते का प्रचलन निम्न में किस लिपि के प्रभाव से हुआ? तो ये था फारसी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बौद्ध ग्रंथ ललित विस्तर, ललित विस्तार है ये, में लिपियों की संख्या चौंसठ थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देवनागरी लिपि का प्रयोग निम्न में किस भाषा में होता है? तो मराठी भाषा में। हिंदी भाषा की लिपि है देवनागरी।
किस लिपि के अंक हैं? ये सब देवनागरी के लिपि के अंक हैं। नेक्स्ट, उन्नीस सौ सैंतालीस में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित देवनागरी लिपि सुधार के लिए आचार्य नरेंद्र देव जी बने थे। देवनागरी का विकास सबसे पहले हुआ दक्षिण भारत में। निम्नलिखित देवनागरी लिपि कौन सी विशेषता है? तो उपयुक्त सभी हैं। वर्ण विभाजन में वैज्ञानिकता, प्रत्येक ध्वनि के लिए एक चिन्ह, अपरिवर्तनीय उच्चारण। तो ये भा इसका राइट। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ये इसके बाद आप पढ़ते रहिए। देवनागरी लिपि एक प्रकार की अक्षरात्मक लिपि है, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसके अतिरिक्त ये सभी विकल्प लिपि का अर्थ होता है ध्वनि चिन्हों का लिखित रूप। नागरी लिपि को क्या कहते हैं? नागरी लिपि को देवनागरी लिपि कहते हैं। देवनागरी लिपि कौन सी शताब्दी में विकसित हुई? दसवीं शताब्दी में। देवनागरी लिपि कैसे लिखी जाती है? बाएं से दाएं लिखी जाती है। और दक्षिण भारत में देवनागरी को नंदना नगरी के नाम से, नंदनगरी के नाम से जाना जाता है, नंदनागरी के नाम से। इसके अतिरिक्त एक क्वेश्चन आ गए हैं। और अपभ्रंश का मतलब होता है विकृत। तो अपभ्रंश का अर्थ होता है भ्रष्ट, च्युत या विकृत, ये सभी हो जाएगा। अपभ्रंश का जो समय माना गया है वह कौन सा माना गया है? तो यह माना गया है वह इसका राइट आंसर होगा हिंदी भाषा की उत्पत्ति हुई है। तो हिंदी भाषा की उत्पत्ति हुई अपभ्रंश से। अपभ्रंश का प्रथम कवि स्वयंभू था। हिंदी साहित्य की आदिकाल की अनेक रचनाएं थीं, तो वो लिखी गई थीं अपभ्रंश में। वररुचि ने कितने प्राकृतों का वर्णन किया है? तो वररुचि ने जो प्रकरण किया है वो सात, सॉरी, वररुचि ने जो किया है वह चार प्रकार के किया है। स्टूडेंट वीडियो तो आगे भी है लेकिन ये बहुत लंबा हो जाएगा, तो आज का यहीं तक रखते हैं।